आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, इस क्वेश्चन में बोला गया है कि पास यहाँ पे टू पॉइंट चार्जेस है जिनकी वैल्यू पास यहाँ पे प्लस क्यू गिवन है और उनको जो प्लेस किया गया है उनके जो पोजीशन के कोऑर्डिनेट अपने गिवन है minus A by two zero zero and A by two zero zero, ये अपने को गिवन है। अब अपने को बोला कि जो YZ प्लेन है उसमें अपने को जो एक माइनस क्यू चार्ज है उसको क्या रखना चाहिए, उसका क्या लोकेशन होना चाहिए मेरे पास यहाँ पे, ताकि मेरे पास जो नेट अपने पास जो electrostatic potential energy हो सिस्टम की उसकी वैल्यू क्या जाएगी मेरे पास यहाँ पे जीरो ऑब्टेन हो जाए। तो अपने पास यहाँ पे जो उसका अपने पास माइनस क्यू जो चार्ज है उसकी जो लोकेशन का लोकस होगा अपने पास वो क्या होगा, अपने को ये क्वेश्चन में फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले पास जो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट है उसको अपन यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। तो मेरे पास ये मान लो अपना जो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट है वो हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, ये अपना कार्टेशियन कोऑर्डिनेट हो गया। अब इस जो मेरे पास यहाँ पे हो रहा है इस पॉइंट को बोल रहा हूँ मैं यहाँ पे, इस एक्सिस को बोल रहा हूँ पॉजिटिव वाई एक्सिस है यहाँ पे, इस एक्सिस को बोल रहा हूँ पॉजिटिव जेड एक्सिस है। और अगर मैं राइट हैंड रूल का यूज़ करूँगा तो क्या हो जाएगा, वाई और जेड की तरफ से जाऊँगा तो क्या होगा, वाई से जेड की तरफ मेरे पास फिंगर करूँगा तो मेरे पास जो अंगूठा आएगा किसकी डायरेक्शन को शो करेगा, एक्स की डायरेक्शन को शो करेगा। तो मेरे पास आ गया पॉजिटिव एक्स एक्सिस आ जाएगी, यहाँ पास पॉजिटिव वाई एक्सिस थी और ये मेरे पास यहाँ पॉजिटिव जेड एक्सिस। तो यहाँ मेरे पास क्या है कि जो पॉजिटिव क्यू चार्ज है उसकी क्या क्या लोकेशन दी गई है, दो पॉजिटिव क्यू चार्ज है, पहला है A by two zero zero, तो मतलब क्या है वो एक्स एक्सिस पे है, पहले कोऑर्डिनेट क्या है वो है A by two zero comma zero, दूसरे का पॉइंट क्या है यहाँ पे वो है minus A by two zero comma zero. ये मेरे पास कोऑर्डिनेट गिवन है दोनों के। अब यहाँ पे पास बोला कि तीसरा मेरे पास चार्ज है उसको YZ प्लेन में रखना है, तो यहाँ मेरे पास जो YZ प्लेन है उसको अपने एक बार वापस ड्रॉ कर लेते हैं ऐसे। ये मेरे पास क्या है जो अपना पेपर का प्लेन है वो YZ प्लेन है, ठीक है। और YZ प्लेन पे क्या बोला है, कोई अपना एक पॉइंट ले लिया मैंने, ठीक है, इन जनरल, और जो इन जनरल पॉइंट है इस पर मैंने क्या किया, जो माइनस क्यू चार्ज है उसको रख दिया है। YZ प्लेन में इसका जो कोऑर्डिनेट है वो क्या होगा, देखो अपना एक्स कोऑर्डिनेट तो जीरो जाएगा, वाई कोऑर्डिनेट को मैं कैपिटल वाई से डिनोट कर रहा हूँ, जेड कोऑर्डिनेट को कैपिटल जेड से मैं यहाँ पे डिनोट कर रहा हूँ। तो मेरे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास तीन चार्जेस का एक सिस्टम बन जाएगा। तो मैं यहाँ पे जो सिस्टम है उसको ड्रॉ कर लेता हूँ, इनके बीच की जो डिस्टेंस है उनको मैं यहाँ पे फाइंड आउट करने की कोशिश करता हूँ। ये मेरे पास क्या हो जाएगा, एक तो ये मेरे पास डिस्टेंस आ जाएगी, दूसरे मेरे पास क्या जाएगी, यहाँ वाले पार्टिकल से इसकी डिस्टेंस मेरे पास, ठीक है। और सिमिलरली मेरे पास क्या है जो दो पॉजिटिव क्यू चार्ज है उनके बीच की डिस्टेंस। तो मेरे पास क्या बन गया कैसे, एक ट्रायंगुलर सिस्टम बन गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो चार्जेज है उसकी वैल्यू क्या है, ये प्लस क्यू चार्ज है और ये प्लस क्यू चार्ज है और यहाँ पे माइनस क्यू चार्ज है। तो सबसे पहले मेरे पास जो पॉइंट है उनको मैं यहाँ पे बोलता हूँ, इस पॉइंट को बोलता हूँ ए पॉइंट बोलता हूँ, इस पॉइंट को बोलता हूँ बी पॉइंट और इस पॉइंट को बोलता हूँ मैं सी पॉइंट। तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, जो इनकी डिस्टेंसेस है वो कैलकुलेट कर लेता हूँ। मेरे पास जो ए बी डिस्टेंस आएगी वो कितनी आएगी, ए बी डिस्टेंस सिंपली मेरे पास यहाँ पे इधर से माइनस ए बाई टू, इधर ए बी है ए बाई टू है, तो क्या हो जाएगी डिस्टेंस आ जाएगी, हो जाएगी ए आ जाएगी ए बी की डिस्टेंस जो है। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे फाइंड आउट करूँ ए सी मेरे पास क्या आएगा, तो ए सी कैसे आएगा, इसके लिए अपने को यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है, होता है X two minus X one square plus Y two minus Y one square plus Z two minus Z one square. ये अगर अपन डिस्टेंस फॉर्मूला लगाएंगे तो जो ए सी की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे, वो आ जाएगी यहाँ पे रूट ऑफ, यहाँ वाले कोऑर्डिनेट को मैं टू बोल रहा हूँ, यहाँ वाले को बोल रहा हूँ वन, तो क्या आ जाएगा zero minus A by two square, तो क्या आ जाएगा ए स्क्वायर बाई फोर आ जाएगा, plus Y minus zero square तो क्या आ जाएगा वाई स्क्वायर हो जाएगा, सिमिलर जेड माइनस जीरो क्या आ जाएगा जेड स्क्वायर हो जाएगा। इसी तरह मेरे पास क्या हो जाएगा, जो बी सी है उसके लिए फाइंड आउट कर सकता हूँ, तो बी सी के लिए भी क्या आएगा फॉर्मूला, सेम ऊपर वाला ही फॉर्मूला लगना है यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, इसके कोऑर्डिनेट क्या है zero minus A by two, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस ए बाई टू, और ए बाई टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, हो जाएगा A square by four plus Y minus zero square क्या हो जाएगा Y square plus Z minus zero क्या हो जाएगा जेड रहेगा और जेड का स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पे। अब जो सिस्टम है उसकी potential energy क्या होगी यहाँ पे, मैं बोलूँगा कि जो potential energy होगी सिस्टम की वो क्या होगी, पहले मेरे पास क्या होगा पेयर बनाने पड़ेंगे potential energy के लिए, तो मेरे पास जो यू होगी मेरे पास ए होगा वो किसके साथ पेयर बनाएगा, एक बी के साथ बनाएगा और एक सी के साथ बनाएगा। तो ए बी सिस्टम की potential energy प्लस जो मेरे पास ए सी सिस्टम उसकी potential energy, सिमिलरली सी किसके साथ पेयर बनाएगा, ए के साथ बनाएगा और बी के साथ बनाएगा। ए वाले पेयर को तो अपन ने ए सी को पहले ही काउंट कर लिया, तो कौन सा आएगा बी सी आएगा यहाँ पे, तो आएगा यू बी सी। अगर आगे मैं और देखूँ तो क्या होगा यहाँ पे कि मेरे पास यहाँ पे जो बी है वो किसके साथ बना रहा है सी के साथ, तो अपन ने ऑलरेडी कंसिडर कर लिया है। बी के साथ बना रहा है ए के साथ, तो उन्होंने ऑलरेडी कंसिडर कर लिया है। तो मेरे पास यहाँ पे ये तीन सिस्टम बन रहे हैं जिसकी अपने को potential energy है वो अपन यहाँ पे लिख सकते हैं। तो मेरे पास क्या आ जाएगी ए बी सिस्टम की potential energy क्या आ जाएगी, ए बी क्या है यहाँ पे, यहाँ मेरे पास ए है चार्ज, यहाँ चार्ज है बी, दोनों चार्ज क्या है वैल्यू सेम होती है। अगर मेरे पास यहाँ पे एक चार्ज क्यू है, दूसरा चार्ज यहाँ पे, यहाँ पे क्यू वन चार्ज है, यहाँ पे चार्ज क्यू टू इनकी बीच की डिस्टेंस अगर आर है, तो इस सिस्टम की जो potential energy होती है वो क्या होती है, वो होती है K Q one Q two divided by R. तो यहाँ पे सिंपल अपन फॉर्मूला लगा देंगे तो ए बी के लिए क्या जाएगा के इंटू पहले की वैल्यू क्या है प्लस क्यू है, दूसरे की वैल्यू क्या है वो भी प्लस क्यू है, divided by distance square. Distance क्या है यहाँ पे ए बी क्या है मेरे पास यहाँ पे, ए बी की वैल्यू ए है तो आ जाएगा यहाँ पे ए बी की वैल्यू ए, स्क्वायर नहीं आएगा ओनली ए आएगा। प्लस ए सी क्या हो जाएगा, वो आ जाएगा के इंटू ए पे तो मेरे पास क्या है चार्ज प्लस क्यू है, सी पे चार्ज क्या है माइनस क्यू है, डिवाइडेड बाई डिस्टेंस क्या है मेरे पास यहाँ पे ये ए सी है, तो मेरे पास यहाँ पे जो ए सी का डिस्टेंस है यहाँ पे मैं पुट कर दूंगा, वो हो जाएगी A square by four plus Y square plus Z square. Similarly मेरे पास जो बी सी है उसके लिए क्या जाएगा, बी पे चार्ज क्या है पॉजिटिव क्यू है, सी पे चार्ज वापस नेगेटिव क्यू है, डिवाइडेड बाई डिस्टेंस क्या है, डिस्टेंस बी सी क्या है अपने पास यहाँ पे यही है, आ जाएगी A square by four plus Y square plus Z square. तो यहाँ से पास क्या जाएगा, ये ये साइन क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, प्लस माइनस क्या होगा माइनस, और ये नेट क्या हो जाएगा माइनस, यहाँ पे भी प्लस माइनस माइनस, और यहाँ पे साइन क्या हो जाएगा माइनस, और इसकी वैल्यू क्या बोलेगी हमसे यहाँ पे सिस्टम की जो potential energy क्या होनी चाहिए zero के इक्वल होनी चाहिए। तो यहाँ पे अपन फर्दर सोल्व करेंगे तो क्या जाएगा यहाँ पे, ये हो जाएगा K Q square by A square और ये हो जाएगा minus two times K Q square divided by root of A square by four plus Y square plus Z square is equal to zero. तो यहाँ क्या हो जाएगा, जो मेरे पास नेगेटिव वाला मेरे पास चीज़ है उसको मैं क्या लाऊंगा यहाँ पे राइट हैंड साइड में ले आऊँगा, तो मेरे पास आएगा K Q square divided by A square is equal to four K Q square divided by root of A square by four plus Y square plus Z square, ये आ जाएगा। अब यहाँ पे अगर अपन देखेंगे तो क्या आ जाएगा, के क्यू स्क्वायर से के क्यू स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ वैल्यू मेरे पास ए स्क्वायर नहीं रहेगा, ए रहेगा यहाँ पे, ये जो वैल्यू थी मेरे पास क्या रहेगी यहाँ पे ए रहेगी, और ये भी क्या रहेगी ए रहेगी यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ मेरे को क्या करना है, दोनों तरह अगर मैं स्क्वायर कर दूँ तो मेरे पास क्या जाएगी वैल्यू, यहाँ से आ जाएगी वन बाई ए स्क्वायर, ये हो जाएगा यहाँ पे सिक्सटीन, या सॉरी ये दो, ये मेरे पास टू था यहाँ पे, तो टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, जाएगा फोर डिवाइडेड बाई यहाँ क्या जाएगा, ये हो जाएगा A square by four plus Y square plus Z square. अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या जाएगा, ये आ जाएगा Y square plus Z square plus A square by four is equal to क्या जाएगा फोर ए स्क्वायर। तो जो ए स्क्वायर बाई फोर उसको मैं राइट हैंड साइड में ले आऊँगा तो क्या जाएगा, क्या जाएगा Y square plus Z square is equal to four A square minus A square by four. तो फोर एल सी एम आ जाएगा, यहाँ रहेगा sixteen A square minus A square, तो कितना हो जाएगा fifteen A square by four. ये किसके इक्वल आ जाएगा, ये हो जाएगा Y square plus Z square, वो क्या आ जाएगा fifteen A square by four. तो मेरे पास क्या हो जाएगा, ये जो मेरे पास इक्वेशन है वो क्या है, ये मेरे पास इक्वेशन है सर्कल की, सर्कल है किस प्लेन में यहाँ पे, ये मेरे पास YZ प्लेन में है, और इसका जो सेंट्रोइड है, सेंटर कहाँ पे इसका, सेंटर इसका है zero zero, और इसकी अगर रेडियस बोलूँ तो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी under root of fifteen A square by four, तो क्या जाएगी, जाएगी root fifteen by two A. ये मेरे पास क्या जाएगी उसकी रेडियस। अब क्वेश्चन हमने क्या पूछा है, जैसे उसका लोकस पूछा है तो लोकस इक्वेशन क्या जाएगी, यहाँ पे अगर अपन देखें तो लोकस इक्वेशन अपना Z square plus Y square equal to fifteen A square by four, तो ऑप्शन सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। Thank you students.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।